बिस्मिल्ला रह्मार रहीम, असलाम लेकुम, आज मैं घर पर बना रही हूँ, पालक के पकोड़े, पालक कर अलू के पकोड़े बनाऊंगी, मोसम भी बहुत अच्छा हो रहा है, तो पकोड़े बनाने का जी चाह रहा है, तो आएज मैं बनाते हैं पकोड़े, तो इसके पालक और सबस दनिया ये मेरे अपने घर के उगाए हुए हैं बहुत ही फ्रश हैं और बहुत ही मज़दार हैं तो आए इनको काट लेते हैं तो ये पालक मेने काट लिये हैं आलू भी काट लिये हैं और प्यास भी लंबाई में काट लिये हैं साथ में सबस दनिया काट लिये सबस मिर्चें काट लिए और पुदीने की पतियं भी मैं इसमें डालूँगी तो बहुत ही सादा मसाले इसमें डालूँगी हाफ टेबल स्पून इसमें नमक जाएगा एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर जाएगा एक टी स्पून कुटियोगी लाल मिर्चाएगी ये मसाले इसमें डाल कर मिक्स कर लेंगे एक टेबल स्पून इसमें अनार दाना मैंने दो कर साफ कर लिया है ये भी मेरे अपने घर का अनार दाना है ये भी मैं इसमें डालूंगी इससे बहुत ही मज़ेदार इनका टेस्ट आएगा साथ टेबल स्पून इसमें है बेसन के यह मैं बेसन डालूंगी इसको मिक्स करूंगी अगर कम पड़ा तो मज़ीद डालूंगी और इसको मिक्स करने के लिए पानी चाहिए ये मिक्स किया तो बेसन कुछ कम लग रहा था तो ये तीन बड़े चम्चे बेसन के आम इसमें और शामिल करेंगे इतना बेसन टालेंगे कि आपका पकोड़ा अच्छी तरह बन जाए वो टूटेना बिखरेना अच्छी तरह जूड़ जाए तो बेसन का मिक्सिर तयार हो गया एक तरफ आईल राख देंगे गरम होने के लिए आईल गरम हो जाए तो इसमें एक टेबल स्पून लेकर पकोड़े इसमें डालते चाहेंगे छोटे बड़े आप अपनी मर्जी के मताबिक डाल सकते हैं उतने ही डालेंगे जितनी पैन में जगा होगी इनको आईस्ता आईस्ता पकने देंगे अगर आप पालक के पकोड़े बना रहे हैं तो पालक जब डालेंगे तो साथ ही पकोड़े बनाना स्टार्ट करेंगे अगर आप ज्यादा देर ये पकोड़ों का मिक्सिर रखेंगे तो पालक बहुत ज्यादा पानी छोड़ देगी तो जैसे ये पकोड़े पकते जाएंगे तो इनकी साइड भी चेंज करेंगे वकफे वकफे से अच्छा सा इनको ब्राउन करेंगे और बीछ पीछ में इनको हिलाते रहेंगे थोड़े से कριस्पी होने पर इनको उतार देंगे अब ये पकोड़े तैयारें तो एक तरफ इनको अच्छी तरह इनका आइल नचोड़कर एक पलेट में अखबार रखेंगे और अखबार के उपर पकोड़े रखेंगे ताकि एक्सरा आइल जो है वो इसका निकल जाए तो इसी तरीके से हम सारे पकोड़े बना लेंगे मज़ेदार से क्रिस्पी पकोड़े हमारे तैयारे अगर आपको मेरी ये पकोड़ों की रेसिपी पसानद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक करें शेयर करें कॉमेट्स करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें तो आजिए ये खिद्सीरत बारिश का मोसन भी नज़ाए करते हैं और पकोड़े नज़ाए करते हैं